Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Real Estate और equity के Difference के बारे में। दोनों में से कौन सा बेटर है, कौन सा सेफ है और ऐसी क्या बात है कि लोग Real Estate में पैसा कमा लेते हैं लेकिन equity में पैसा नहीं कमा पाते। तो यहाँ पर जब दोनों का यहाँ पर कंपैरिजन होता है तो आ, हमने बहुत बार अपने पेरेंट्स को आ, कहते हुए सुना होगा कि आ, अगर पैसे कमाए हैं, सेव किए हैं तो कोई लैंड ले लो, कोई प्लॉट ले लो, या फिर कोई घर बना लो, या फिर कोई फार्म लैंड ले लो, लेकिन Stock Market से दूर रहना, इसमें लोग बर्बाद हो जाते हैं। तो यहाँ पर वो कौन से पैरामीटर्स हैं जिसकी वजह से ऐसा सब कुछ सुनने को मिलता है? क्या सीरियसली Real Estate में इतनी सारी प्रॉब्लम्स नहीं है जितनी सारी प्रॉब्लम्स हमारी Stock Market में है? क्या Real Estate सीरियसली इतना सेफ है? क्या Real Estate ही सबसे बेटर है? तो यहाँ पर फाइव इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सबसे पहले जो Real Estate को और equity को यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करते हैं, जिसकी वजह से हम चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे और लाइफ टाइम हमारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर रहेंगे, किसी के कहने से हमारे ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं आएगा। तो कौन सा बेटर है, कौन सा नहीं बेटर है, ये आप अपने हिसाब से समझ पाओगे। बस ये जो फाइव इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इनको एक बार समझ लो। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट्स है कि हम जब स्टॉक्स परचेज करते हैं तो वहां पर स्टॉक प्राइस के थोड़ा सा नीचे जाने से हम स्टॉप लॉस लगाने की बात करते हैं, जबकि मैंने आज तक किसी को भी Real Estate में स्टॉप लॉस लगाते हुए नहीं देखा। तो ये एक सबसे बड़ा, सबसे पहला कारण है कि लोग Real Estate में पैसा कमा लेते हैं और equity में पैसा नहीं कमा पाते। क्यों? क्योंकि जब Real Estate में सपोज हमने कोई लैंड परचेज की, आप उसको नेक्स्ट डे सेल करके देखना, इमीडिएटली जो सेवन या एट परसेंट का आपने रजिस्ट्रेशन चार्जेस दिया वो आपका चला गया, तो सबसे पहले तो वो नुकसान हो जाएगा। उसके साथ में अगर हमने वन करोड़ रुपीस की कोई लैंड परचेज की है, इमीडिएटली नेक्स्ट डे या वन वीक में आप उसको सेल करके देखना, वो 95 लाख या 90 लाख से ज्यादा की नहीं बिकेगी। क्योंकि जब भी हम कुछ परचेज करने जाते हैं Real Estate में तो चीज थोड़ी सी महंगी मिलती है और सेल करने जाते हैं थोड़ी सी सस्ती बिकती है। लेकिन इस equity में हम इस अप्रोच के बिल्कुल अगेंस्ट रहते हैं। तो ये स्टॉप लॉस का लगाना यहाँ पर equity में नुकसानदायक होता है और क्योंकि हम Real Estate में स्टॉप लॉस नहीं लगाते इसलिए हम Real Estate में पैसा कमा पाते हैं। यहाँ पर जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि जब हम कोई Real Estate परचेज करते हैं तो वहां पर ट्वेंटी इयर्स का होम लोन लेते हैं। एवरी मंथ हम लोग बिना किसी हिचकिचाहट के, बिना किसी रुकावट के ईएमआई पे करते हैं। एवरी मंथ हम लोग ट्वेंटी इयर्स तक ईएमआई पे करते हैं, लेकिन सेम काम हम यहाँ पर equity में नहीं करते। अब जब हम सेम काम यहाँ पर equity में नहीं करते, how can we expect कि मार्केट में हमारे पास उतना अच्छा पैसा इकट्ठा हो जाएगा, Stock Market से उतनी अच्छी कमाई हो जाएगी। तो ये एक सेकंड बहुत बड़ा डिफरेंशिएटर है कि लोग Real estate में पैसा जोड़ पाते हैं, अपने रियल एस्टेट बना पाते हैं, लेकिन इक्विटी में पैसा नहीं जोड़ पाते। तो जब मार्केट डाउन जा रही होती है रियल एस्टेट की भी, क्या उस टाइम पर हम में से कोई भी होम लोन की ईएमआई को पे करना बंद कर देता है? नो, ऐसा नहीं होता। जबकि Stock Market में जैसे ही मार्केट थोड़ी सी डाउन जाएगी, हमें इमीडिएटली लगता है कि नहीं, अभी पैसा डालना ठीक नहीं है, ये गलत टाइम है, मार्केट और ज्यादा डाउन जाएगी। हम रियल एस्टेट में लगातार अच्छा लगातार डाले जा रहे हैं पैसे, लेकिन इक्विटी में बंद कर देते हैं। घर में शादी होती है तो क्या ईएमआई बंद हो जाती है? कभी नहीं होती। घर में कोई बीमारी का खर्चा होता है, क्या ईएमआई बंद हो जाती है? कभी नहीं होती। बच्चों की स्कूल की फीस जानी होती है, हमें आईफोन लेना होता है, हमें वेकेशन पर जाना होता है, या कुछ और भी कारण हो, क्या हमारी ईएमआई बंद होती है? नहीं होती। तो यहाँ पर हमारी जो एसआईपी है, स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पर, उसमें क्यों बंद हो जाती है, क्यों हमारी मंथली इन्वेस्टमेंट बंद हो जाती है? तो ये सेकंड सबसे बड़ा रीजन है, रियल एस्टेट में पैसा लोग जोड़ पाते हैं और इक्विटी में पैसा लोग नहीं जोड़ पाते। तीसरा सबसे बड़ा कारण क्या है, यहां पर जो रियल एस्टेट के प्राइसेस हैं हम डेली बेसिस पर चेक नहीं करते, और जो अपना इक्विटी का पोर्टफोलियो है हम उसको डेली बेसिस पर चेक करते हैं। ये एक ऐसा पॉइंट है जिसके चलते मार्केट में डेली बेसिस पर हम न्यूज ट्रैक करते हैं, डेली बेसिस पर अपना टाइम स्पेंड करते हैं, और करना क्या होता है, कुछ नहीं करना होता। नीचे गया तो यहां दर्द होने लगता है, ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है, और अगर ऊपर गया तो खुशी होने लगती है, जबकि हमने ना रियल एस्टेट बेची ना हमने इक्विटी बेचा। तो यहां पर रियल एस्टेट के प्राइसेस को क्या हम डेली बेसिस पर चेक करते हैं? क्या हम डेली बेसिस पर ये चीज चेक करते हैं? अगर हम बेंगलोर में हैं तो बेंगलोर में हमारी इस पर्टिकुलर लोकेलिटी में क्या डेवलपमेंट हुई, कौन से मेयर बने, या कौन चेयरमैन है, या कौन एमपी एमएलए है, या कौन से यहाँ पर हाईवेज निकले, या कौन से स्कूल्स बने, क्या डेली बेसिस पर चेक करते हैं? नहीं करते। तो फिर हम डेली बेसिस पर जो हमने स्टॉक्स परचेज किए होते हैं उसको क्यों ट्रैक करते हैं, उसकी मूवमेंट को क्यों ट्रैक करते हैं? ये एक तीसरा सबसे बड़ा डिफरेंशिएटर है, डेली बेसिस पर प्राइसेस को चेक करना Stock Market में एंड रियल एस्टेट में नहीं करना। तो जब हम डेली बेसिस पर प्राइसेस को चेक नहीं करते, हम पेशेंस के साथ चीजों को होल्ड करके बैठते हैं रियल एस्टेट में, लेकिन Stock Market में नहीं बैठते। इसीलिए क्योंकि हम डेली बेसिस पर Stock Market में प्राइसेस चेक करते हैं, हमें डर लगता है। हम जो सबसे पहले वाला रीजन था यहां पर स्टॉप लॉस लगाने का, वो लगाते हैं और निकल जाते हैं नुकसान में और कहते हैं ये Stock Market बेकार चीज है, जबकि रियल एस्टेट में हम ऐसा कुछ भी नहीं करते। Point number four, real estate में हम में से कोई भी रिस्की एसेट परचेज नहीं करना चाहता, कोई भी ऐसा नहीं करना चाहता कि जो कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बिल्कुल खाली पड़ा है, जहां कोई नहीं जाता, उसमें हम अपनी शॉप परचेज कर लें और यहाँ पर उसको परचेज करके सोचें कि अब हमारे इसमें पैसे बनेंगे। जबकि इक्विटी में ग्रीड में आकर हम बेकार से बेकार थर्ड क्लास से थर्ड क्लास कंपनी को भी यहां पर परचेज कर लेना चाहते हैं। सो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंशिएटर है। रियल एस्टेट में हम हमेशा एक अच्छी एसेट परचेज करना चाहते हैं और Stock Market में Stock Market में हम बेकार चीज परचेज करना चाहते हैं। जब कभी हम ये बात करें ना कोलगेट में एक छोटी सी रेंज में ट्रेडिंग कर लो अच्छा पैसा बनेगा, या बजाज फाइनेंस में एक ट्रेडिंग कर लो अच्छा पैसा बनेगा, तो वहां पर यह कहा जाता है कि विवेक भाई कोई सस्ता सा शेयर बताओ, आ, पैसों में सस्ता, यहां पर आ, नीचे आया हुआ सस्ता नहीं, पैसों में सस्ता जिसका पर शेयर प्राइस कम हो। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है कि हम यहाँ पर बड़ी कंपनीज में ट्रेड नहीं करते और Real Estate में हम हमेशा अच्छी एसेट परचेज करना चाहते हैं जो आ, जिसमें रिस्क नहीं हो, जिसमें किसी भी तरह का कोई आ, पुराना यहाँ पर केस नहीं हो, यानी कि कोई धोखेबाजी ना हो, कोई स्कैम ना हो, कोई फ्रॉड ना हो। लेकिन Stock Market में हम आ, बेकार चीज भी कई बार परचेज करने को तैयार हो जाते हैं। ये एक मेन फोर्थ नंबर का डिफरेंशिएटर है। पॉइंट नंबर फाइव, यहां पर जो one of the most important है कि Real Estate में कभी किसी को सुना है कि जब ये कोई पर्टिकुलर एसेट अभी 90 लाख की है और जब ये वन लाख ट्वेंटी, वन करोड़ ट्वेंटी लाख की हो जाएगी उसके बाद मैं इसको परचेज करूंगा, अभी परचेज नहीं करूंगा क्योंकि अभी ये थोड़ी सी सस्ती है, अभी इसमें ब्रेकआउट नहीं आया। जबकि Stock Market में हम क्या कहते हैं कि हंड्रेड से सिक्सटी आ गई, आ, अच्छी ही कंपनी की मैं बात कर रहा हूं, अच्छी प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूं, अच्छे शेयर की बात कर रहा हूं, तो हंड्रेड से सिक्सटी आ गई तो अभी बाय नहीं करेंगे, पहले इसको ऊपर आने दो, थोड़ा सा बढ़ने दो, एक ब्रेकआउट देने दो, उसके बाद परचेज करेंगे। स्टॉक में हम ऐसी बातें करते हैं ब्रेकआउट की, जबकि Real Estate में हम क्या बात करते हैं, Real Estate में बात करते हैं एक करोड़ की चीज थी, मीन्स किसी रीजन से यहां पर ओनर को बेचना है और हमें पता है कि जेन्युइन चीज है क्योंकि आ, बाकी सारी चीजें अच्छी हैं और ये एक करोड़ की चीज 80 लाख की आ गई, तो क्या हम वेट करते हैं कि नहीं वापस से जब ये एक करोड़ की आ जाएगी, जब इसमें स्ट्रेंथ आएगी, then only we will buy, हम इसको तभी बाय करेंगे, अभी बाय नहीं करेंगे। हम ऐसा नहीं करते। Real Estate में चीजें सस्ती होती हैं, हम बाय कर लेते हैं। equity में हम कहते हैं ब्रेकआउट आएगा और जब ब्रेकआउट आने के बाद में चीजें ऊपर जाएंगी then only I will buy. तो ये ब्रेकआउट वाला भी एक प्रॉब्लम है। तो ये फाइव रीजंस हैं जो Real Estate में हम अपनी बुद्धिमानी को अप्लाई करते हैं और Stock Market में इस बुद्धिमानी को हम कहीं पर कूड़ेदान में फेंक के आ जाते हैं और ये समझते हैं, ये सोचते हैं कि अब हमारा पैसा Stock Market में बनना चाहिए। उस बुद्धिमानी को साइड में रखकर आ गए और उसका बिल्कुल उल्टा किया और उसके बाद में हम Stock Market को दोष निकालते हैं कि Stock Market में पैसा नहीं बनता, इससे अच्छा तो मेरा Real Estate था, उसमें कम से कम आ, आ, मेरा पैसा खोता तो नहीं, मैं कम से कम बनाकर तो रखता। अगर यही फाइव कॉन्सेप्ट्स, यही फाइव पॉइंट्स ऑफ विजडम जो Real Estate में हम अप्लाई करते हैं, जिसको मैंने यहां पर डिफरेंशिएट करके बताया, अगर यही फाइव पॉइंट्स हम Stock Market में एज it is apply कर लें, it's a guarantee you will make three times more money. आप तीन गुना ज्यादा पैसा कमाओगे Real Estate से। जो लोग ये समझते हैं ना Real Estate कम से कम जमीन तो है, कहीं जाएगी तो नहीं, आप कोई कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में कोई शॉप लेकर देखो और अगर वो कॉम्प्लेक्स नहीं चला ना तो आपको पता चलेगा जिंदगी भर की कमाई एक अकेली बेकार बाइंग शॉप की आपको लेकर डूब जाएगी। ये आप जितने भी लोगों ने Real Estate में काम किया ना, आप उनसे पूछकर देखना, आप खुद से समझ कर देखना।
अगर कोई एक का कि जिसने जीवन भर की कमाई यूनिटेक के किसी प्रोजेक्ट में लगाई और वो ऐसे ही पड़े हैं, आप उनसे पूछ कर देखना। और इस तरह के हजारों केसेस हैं। हाँ, जो लोग ये कहते हैं रियल एस्टेट सेफ है, रियल एस्टेट जिस तरीके से काम करके हम सेफ की बात कर रहे हैं ना, अगर वो सारे पॉइंट्स Stock Market में स्टॉक्स बाय करने में लगा दिए गए तो Stock Market real estate से भी ज्यादा सेफ है और उससे ज्यादा कमाई देती है और कम से कम टू थ्री टाइम्स की ज्यादा कमाई देती है। यहाँ पर यहाँ पॉइंट क्या है, हम रियल एस्टेट कमा लगाते हुए, रियल एस्टेट बाय करते हुए वहां बुद्धिमानी यूज करते हैं, विजडम यूज करते हैं, और Stock Market में पैसा लगाते हुए हम बुद्धिमानी यूज नहीं करते। सेम बुद्धिमानी Stock Market में लगाओ, you will become rich much more earlier. जो पैसा आपको रियल एस्टेट में थर्टी इयर्स में जाकर बनता, वो शायद Stock Market में टेन इयर्स के अंदर अंदर बन जाएगा। अब यहां पर फाइव और मैं ऐसे पॉइंट्स आपको बताने वाला हूं जो बिल्कुल बेहतरीन है Stock Market के फेवर में और जो चीजें रियल एस्टेट में है ही नहीं। सबसे पहली चीज यहां पर लिक्विडिटी। लिक्विडिटी मींस आप जिस दिन मर्जी, जिस दिन मर्जी आप अपने स्टॉक्स को सेल कर सकते हो पार्ट्स में। लिक्विडिटी का मतलब यहां पर पार्ट्स से है। अगर आपने यहां पर वन करोड़ रुपीस एक तरफ रियल एस्टेट में लगाए और एक तरफ वन करोड़ रुपीस आपने इक्विटी में लगाए, अगर आपको टू लाख रुपीस की जरूरत है ना, आप टू लाख रुपीस का माल बेचो, 98 इन्वेस्टेड रहने दो और अपनी जरूरतें पूरी करो। आप रियल एस्टेट में बेच ही नहीं सकते पार्ट्स में कुछ भी, आप कुछ भी नहीं बेच सकते पार्ट्स में। It's a guarantee I am saying. Second, second important point, यहां पर रियल एस्टेट को हाइड नहीं किया जा सकता। आप जैसे ही कोई लैंड परचेज करोगे, जैसे ही कोई शॉप परचेज करोगे, जैसे ही आप कोई घर परचेज करोगे, आपको मींस वो प्रॉपर्टी किसकी है ये चीज सबको पता चल जाएगी, आप नहीं छुपा सकते पब्लिक से। लेकिन इक्विटी में अगर आपके पास 80, 90, 100 करोड़ के भी शेयर्स हैं ना, तो अगर आप किसी को बताओगे तब जाके पता चलेगा, अदरवाइज किसी को पता नहीं चलेगा, किसी को भी पता नहीं चलेगा, कानों कान खबर नहीं होगी। तो इक्विटी में आप चीजों को हाइड कर सकते हो, छुपा सकते हो, सीक्रेट रख सकते हो। हाइड करने का मतलब यहां पर इलीगल से नहीं है, बल्कि पर्दे में रखने से है, छुपा कर रखने से है। लेकिन रियल एस्टेट पर्दे में नहीं रहती, रियल एस्टेट सबके सामने उजागर होकर रहती है। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इक्विटी के फेवर में जाता है, again this is called the mobility. For example, right now you are living here in India in Delhi NCR, और अगर आपको बेंगलोर मूव करना है आप मूव कर जाओ। आपको ऐसा कुछ है ही नहीं कि आपकी शॉप दिल्ली एनसीआर में थी, आपने रेंट पर दी हुई थी, वहां से आपको रेंटल लेना था, अभी वो रेंट आउट करनी है दोबारा से, वो छोड़कर चला गया, उसकी मेंटेनेंस करानी है, पेंटर बुलाना है, ये करना है, वो करना है, आपको कुछ नहीं करना। यहां पर आ, आपका इक्विटी का पोर्टफोलियो आप हिंदुस्तान के एक कोने से दूसरे कोने में जाते हो तो साथ जाता है, आप हिंदुस्तान छोड़कर दूसरे किसी कंट्री में जाते हो तो वहां साथ जाता है। This is with you always, this is the benefit of mobility कि आपके साथ साथ चलेगा। लेकिन रियल एस्टेट आपके साथ चलेगी क्या? नो, रियल एस्टेट जहां है वो वहीं रहेगी, वहीं पर उसका ध्यान रखना पड़ेगा कि किसी ने कब्जा तो नहीं कर लिया, किसी ने गैर कानूनी तरीके से पोजीशन तो नहीं ले ली अपने अंडर में और अब आप उसे छुड़ा नहीं पा रहे हो। इक्विटी में ऐसा कुछ नहीं होता। पॉइंट नंबर फोर यहां पर इक्वली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
कि Real Estate में मेंटेनेंस चाहिए होती है और इक्विटी में मेंटेनेंस के नाम पर सिर्फ 300 रुपीज पर ईयर का मेंटेनेंस चार्ज चाहिए होता है जीरोधा में, दैट्स इट। और Real Estate में मेंटेनेंस, आपकी अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है तो आपको मेंटेन करना है, मेंटेनेंस के लिए खर्चे करने हैं। अगर आपकी कोई कमर्शियल शॉप है तो वहां मेंटेनेंस के खर्चे करने हैं, सोसाइटी के मेंटेनेंस के पैसे देने हैं एंड ब्ला ब्ला। यहाँ कुछ नहीं है। पॉइंट नंबर फाइव जो वापस से इक्विटी के फेवर में जाता है, and this is zero hassle. यहां पर आपको Real Estate सेल करनी है तो आपको बायर्स यहां पर ढूंढने हैं, और अगर आपको बाय करनी है तो आपको सेलर्स ढूंढने हैं, सेल करनी है बायर्स ढूंढने हैं, बाय करनी है सेलर्स ढूंढने हैं, आप ब्रोकर्स के चक्कर काटने हैं, किसी से कैसी डील करनी है किसी से, यहां पर हैसल है, आपको रजिस्ट्री भी कराने जानी है, आपको सब कुछ करना है। इक्विटी में it just take, it just take thirty seconds, उससे ज्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पर आपने एक बार ये डिसाइड कर लिया एचडीएफसी बैंक जब भी ट्वेंटी परसेंट नीचे जाएगा आपने खरीद लेना है, और जैसे ही आया अलर्ट आपके मोबाइल पर आया, आपने अलर्ट सेट कर रखा था, आपने क्वांटिटी डाली one thousand shares HDFC bank, price this, buy, buy हो गया, कोई हैसल नहीं है। सेल करना है, आपने यहाँ पर जीटीटी ऑर्डर लगाकर छोड़ दिया ट्वेंटी परसेंट अपसाइड का कि जिस दिन ये प्राइस आ जाएगा उस दिन मेरा माल निकल जाए, उस दिन आपको माल बिक जाएगा। यहाँ पर so easy, there is no hassle. So five important points जो विजडम Real Estate खरीदने में लगाते हैं, अगर वो विजडम यहां पर इक्विटी में लगा दी जाए, you will become much more richer than you have ever thought. लेकिन यहां प्रॉब्लम क्या है, हम वो विजडम यूज नहीं करते। और जो ये फाइव पॉइंट्स जो सिर्फ और सिर्फ यहां पर इक्विटी के फेवर में जाते हैं वो Real Estate में है ही नहीं। And that is the reason I am always invested only in equity, and that was the reason कि वारेन बफेट सर भी सिर्फ इसी में है, और that is the reason majority means ninety nine percent wealth, और यही रीजन है कि राकेश झुनझुनवाला सर भी इसी में है, इसी में थे, वो दिलों में सबके हैं, लेकिन अभी इस दुनिया में नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको सिखाता रहूंगा, आपको सीखते रहना है और आपने दोस्तों का शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब कराना है, ये आपका काम है। आप अपना काम करते रहिए, मैं अपना काम करता रहूंगा। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।